तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको 30 लाख रुपए का SBI बैंक से Home loan लेना है और उनका जो क्रेडिट स्कोर है वो है 710, तो उनको किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर किया जाएगा, प्रोसेसिंग फीस कितनी लगेगी और उनको जो है क्या Features बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिलेंगे, यहाँ से Home loan लेने के लिए कौन सी स्कीम से Home loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो जो रेट इनका जो कैंपेन फेस्टिवल ऑफर चल रहा था जो आपका बढ़ा के 31 मार्च 2024 तक कर दिया गया है और इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट में भी आपको जो है कंसेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो, अगर आपका आठ साढ़े सात सौ या साढ़े सात सौ उससे ऊपर क्रेडिट स्कोर है, साढ़े आठ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन ऑफर किया जा रहा है। और जो सब्सक्राइबर ने पूछा था उनका क्रेडिट स्कोर 710 है, तो वो इस कैटेगरी में आएंगे 700 749 के बीच में, जिसमें 8.60 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन ऑफर किया जा रहा है। 650 से 699 है तो 9.45, 550 से 649 है तो 9.65। और अगर आप फर्स्ट टाइम लोन ले रहे हो, कोई भी आपका क्रेडिट स्कोर नहीं है, तो आपको 8.60 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर किया जा रहा है। इसके अलावा जो इनकी स्कीम चलती है, अगर अगर आप कोई डिफेंस पर्सन हो तो उस केस में जो है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट में एक्स्ट्रा 10 बेसिक पॉइंट का कंसेशन प्रोवाइड किया जा रहा है। इसके अलावा अगर आप कोई वुमेन इंडिविजुअल हो और यहाँ से अप्लाई कर रहे हो तो उसके लिए भी जो है वुमेन्स के लिए अलग से जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कंसेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। तो आप जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनका क्रेडिट स्कोर 710 है तो उनको 8.60 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर किया जाएगा। अब हम देख लेते हैं इनकी प्रोसेसिंग फीस कितनी लगती है। तो प्रोसेसिंग फीस देख सकते हो, अगर आप रेगुलर Home loan स्कीम के थ्रू लेते हो तो 0.35% लगेगी आपके लोन अमाउंट का। इसके अलावा जो एनआरआई Home loan है, मैक्स गेन है, फ्लेक्सी पे है, नॉन सैलरीड है, इसके अलावा होम टॉप अप लोन है, सेम उसमें जो है प्रोसेसिंग फीस लगती है 0.35%। वही पर्सनल लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी में आपका 1% तक लगेगा प्रोसेसिंग फीस। इसके अलावा जो है YONO insta home top up loan, जो योनो की ऐप के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो, smart home top up loan, insta home top up loan में आपको जो है दो हजार रुपए की प्रोसेसिंग फीस लगेगी। और बाकी जितने भी जो इनकी स्कीमें चलती हैं उसमें इस समय प्रोसेसिंग फीस नील है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि आपको कौन कौन सी स्कीमें चलती है SBI बैंक में। तो जैसे कि आप देख सकते हो SBI रेगुलर Home loan की जो स्कीम है इसके थ्रू आप किन किन पर्पस के लिए लोन ले सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपको कोई रेडी बिल्ड प्रॉपर्टी में परचेस करनी है, कोई अगर आपको कोई अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी है उसमें जो है परचेस करना है, कोई प्री ओन्ड होम्स है उनको परचेस करना है, या आपको प्लॉट के लिए जो है लोन लेना है, या आपको प्लॉट प्लस कंस्ट्रक्शन के लिए लोन लेना है, कंस्ट्रक्शन के लिए भी अगर आपको सिर्फ कंस्ट्रक्शन के लिए लोन लेना है, तो आप अपने घर में आपका कोई एग्जिस्टिंग घर होगा उसमें एक्सटेंशन, रिपेयर, रेनोवेशन के लिए लोन लेना है, तो वो लोन आप जो है SBI की रेगुलर Home loan की स्कीम के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। बात करें इसके Features की, अब यहाँ पे जो Home loan की स्कीमें चलती हैं वो हर कस्टमर वाइज जो है अलग अलग चलती है। लो इंटरेस्ट रेट है, इस समय सबसे कम अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है तो वो आपको SBI में ही देखने को मिलेगा।
लो प्रोसेसिंग फीस लगती है यहाँ पे, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, कोई भी प्री पेमेंट पेनाल्टी नहीं है लगती है यहाँ पे। Interest changes on daily reducing balance है, मैक्सिमम आप 30 साल के लिए लोन ले सकते हो। Home loan available as overdraft भी मिल जाएगा आपको, और वुमेन्स बोरोवर के लिए इंटरेस्ट में कंसेशन भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो इस स्कीम में ओनली रेजिडेंट इंडियन जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई नॉन रेजिडेंट इंडियन है तो इनकी एक अलग स्कीम चलती है जो कि है SBI NRI home loan, तो उसके थ्रू आप जो है अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम एज अप्लाई करने की 18 साल है, मैक्सिमम 70 ईयर्स की एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। 30 सालों के लिए आप मैक्सिमम यहाँ से Home loan ले सकते हो। बात करें इसके डॉक्यूमेंट की, तो डॉक्यूमेंट में आप डिटेल में देख सकते हो कि आपको जो है एम्प्लॉयर आइडेंटिटी कार्ड, अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो, लोन एप्लीकेशन फॉर्म देना पड़ेगा 3 पासपोर्ट साइज फोटो के साथ, एक आईडी प्रूफ देना पड़ेगा, एक एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा। फिर प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट, अब प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट अलग अलग हो सकते हैं कि आप किस टाइप का जो है Home loan ले रहे हो। मतलब अगर आप कोई रिपेयर रिनोवेशन करा रहे हो अपने एग्जिस्टिंग घर में, तो आप अपने आपके घर के जो कागज होंगे वो आपको दिखाने पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आप कोई जो है यहाँ पे किसी अलॉटमेंट के थ्रू आपको प्लॉट इशू हुआ है तो वो अलॉटमेंट जो लेटर होगा वो आपको दिखाना पड़ेगा। तो इस तरीके से जो प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट है वो अलग अलग हो सकते हैं। जैसे कि अगर आपको कंस्ट्रक्शन कराना है तो परमिशन फॉर कंस्ट्रक्शन, अगर आपको कोई प्लॉट वगैरह अलॉट हुआ तो अलॉटमेंट लेटर दिखाना पड़ेगा। अगर आप कोई नई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो कन्वेंट डीड आपको यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। फिर यहाँ पे अकाउंट रिलेटेड स्टेटमेंट आपको दिखाने पड़ेंगे, लास्ट 6 मंथ का बैंक अकाउंट स्टेटमेंट। अगर आपने पहले कभी लोन लिया है तो उसका एक साल का स्टेटमेंट भी आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा इनकम प्रूफ के तौर पे सैलरीड एप्लीकेंट, को एप्लीकेंट और गारंटर जो आप रखोगे उसके जो है इनकम प्रूफ के क्या डॉक्यूमेंट होंगे, तो salary slip, salary certificate last 3 month का, copy of form 16 last 2 year का, अगर फॉर्म 16 नहीं तो आप आईटी रिटर्न भी दे सकते हो 2 फाइनेंशियल ईयर का। इसके अलावा जो इनकम प्रूफ होगा नॉन सैलरीड एप्लीकेंट, को एप्लीकेंट और गारंटर के लिए, तो बिजनेस एड्रेस प्रूफ हो गया, IT return last 3 year का हो गया, balance sheet, profit and loss account statement last 3 year का, business licence detail, TDS certificate, certificate of qualification जिसमें आपका सीए, डॉक्टर और अदर प्रोफेशनल के लोग आते हैं तो उनको आपको सर्टिफिकेट ऑफ क्वालिफिकेशन यहाँ पे देना पड़ेगा। अब जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको 30 लाख रुपए का Home loan लेना है, तो यहाँ पे हम Home loan का अमाउंट डाल देते हैं 30 लाख रुपए का। रेट ऑफ इंटरेस्ट, उनका क्रेडिट स्कोर 710 है तो 8.60 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर उनको लोन ऑफर किया जाएगा और लोन आप मैक्सिमम 30 साल के लिए ले सकते हो। लेकिन हमको जैसे हम 25 साल के लिए लेना है तो 30 लाख का लोन, तो मेरी देखिए महीने की किस्त बनेगी चौबीस हजार तीन सौ उनसठ रुपए की। टोटल इंटरेस्ट हमको तैंतालीस लाख सात हजार रुपए का पे करना पड़ेगा। वहीं अगर हम 30 लाख का लोन 20 साल के लिए लेते हैं तो छब्बीस हजार दो सौ पच्चीस ई बनेगी, टोटल इंटरेस्ट हमको बयालीस लाख तिरानवे हजार का पे करना पड़ेगा। और इसको अगर हम 15 साल के लिए लेते हैं उनतीस हजार सात सौ अठारह ई बनेगी, टोटल इंटरेस्ट हमको तेईस लाख उनचास हजार रुपए का पे करना पड़ेगा। आप जो है फॉरक्लोज भी कर सकते हो अपने, अगर आपको जो है आपने मान लीजिए 25 साल के लिए लोन लिया है, इसको आप जो है प्री पेमेंट करके या फॉरक्लोजर करके आप जो है अपने लोन को 15 साल के अंदर चुका देते हो, तो 25 साल में देखिए आपको टोटल इंटरेस्ट 43 लाख का पे करना पड़ रहा था, और अगर 15 साल के अंदर चुका देते हो तो टोटल इंटरेस्ट आपको देखिए 23 लाख रुपए का पे करना पड़ेगा। तो आपने 20 लाख रुपए बचा दिए अगर आप जो है प्री पेमेंट और फॉरक्लोजर वगैरह कर देते हो यहाँ पे।
तो ये देखिए इन्फॉर्मेशन रही आपको कि अगर आपको 30 लाख रुपए का SBI से Home loan लेना है तो आपको किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर किया जाएगा। इसके अलावा मंथली ईएमआई टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा और किस स्कीम के थ्रू जो है आप यहाँ से Home loan ले सकते हो, इसमें आपको क्या Features बेनिफिट वगैरह मिलेंगे, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप चेकआउट कर सकते हो। इस ईएमआई कैलकुलेटर का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, ये सब आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देख सकते हो। जैसे SBI bank home loan में इस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है, Features बेनिफिट क्या मिलेंगे, कौन कौन सी स्कीमें चल रही है। इसके अलावा कोई अगर ऑफर बैंक ने लॉन्च किया होगा वो ऑफर वगैरह का लिंक भी आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। तो इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के लोन के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।